क्या आपने कभी लोगों को ये बोलते हुए सुना है कि I enjoy his society, या फिर मुझे बॉलीवुड की Society बहुत पसंद है, मुझे आर्मी ऑफिसर्स की Society बहुत पसंद है। लेकिन इसमें ये Society का मतलब क्या है? क्या आप ये कह सकते हो कि वो देखो दूर से Society जा रही है? नहीं ना, क्योंकि Society इमेजिनरी होती है, आप उसे देख नहीं सकते हो। Society का मतलब क्या होता है, ये सब जानने के लिए इस पर्टिकुलर वीडियो को देखते हैं और समझते हैं। What's up everybody, welcome back to my channel BasicallyFelicia. If you're new to my channel, then do like, share and subscribe, and please press the bell icon so that you will be notified each and every single time I'll be online. और आज से हम चालू कर रहे हैं C N Shankar Rao page by page. Please directly आप चैप्टर 8 पे आ जाएं, some basic concepts, page number 103, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आपका जो बेसिक कंसेप्ट है पहले वो क्लियर हो और उसके बाद एक एक करके हम लोग सारी चीजें, थिंकर्स वगैरह कंप्लीट करेंगे। Okay, so let's get started. Aristotle ने कहा है कि man is a social animal, इंसान कभी भी अकेला नहीं रह सकता, वो Society में ही रहेगा। ओके, इंसान किसी भी टाउन में रहेगा, सिटीज में रहेगा, ट्राइब में रहेगा, विलेज में रहेगा, लेकिन कभी भी अकेला नहीं रहेगा। अकेलेपन से या तो उसके साथ दो चीजें हो सकती है, या तो वो डर जाएगा या उसे बोर फील होगा। इसलिए वो जीने के लिए, अपनी लाइफ को एंजॉय करने के लिए, कुछ काम करने के लिए हमेशा लोगों के साथ में रहता है। लोगों के साथ रह करके वो उठता है, बैठता है, चलना सीखता है, कपड़े पहनना सीखता है, बातें करना सीखता है। ओके, एंड uh, जैसे कि हिंदी के कुछ शब्द होते हैं, है ना, तो वो सब चीज़ संस्कृत से निकलता है। उसका जो uh, क्या कहते हैं, उत्पत्ति, वाओ, उत्पत्ति जो होता है वो संस्कृत से होता है। वैसे इंग्लिश के जो वर्ड्स होते हैं ना, वो लैटिन या फिर ग्रीक से निकलता है। तो Society ये जो शब्द है that came from the Latin word socius, जिसका मतलब होता है फ्रेंडशिप। तीन डेफिनेशंस देखेंगे क्योंकि अगर आप अपने एमए में हो, बीए में हो, तो डेफिनेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। Let's get started. Number 1, society is the complex of organised associations and institution with a community. इसका मतलब ये है कि मान लो एक एसोसिएशन है, एक इंस्टीट्यूशन है, वो बहुत ही ज्यादा ऑर्गेनाइज्ड है और उसमें लोग भी रहते हैं, तो उसे हम Society कहते हैं according to GDM Cole. Okay, then एक शब्द है जिसको कहते हैं वेब ऑफ सोशल रिलेशनशिप। तो society is a web of social relationship by MacIver, तो that is very important. And number 3, society is the union itself, the organisation, the sum of formal relation in which associating individuals are bound together. लोग एक दूसरे से बाउंड हैं, इसको बाय प्रोफेसर गिडिंग्स। ओके, अब हम कुछ देखेंगे nature of society because that is extremely important. सबसे पहला नेचर है कि Society consist of people. मान लो ये एक कॉलेज है या फिर एक स्कूल है और यहाँ पर बच्चे ही नहीं पढ़ते हैं, तो किस बात का ये कॉलेज या फिर स्कूल हुआ? आप खुद बोलोगे अरे ये कौन सा स्कूल और कॉलेज है जिसमें कोई लोग ही नहीं होते हैं। तो Society consist of people, अगर मान लो कोई Society है तो लोग उसमें होने ही चाहिए। Number second, mutual interaction and awareness, वो एक दूसरे से म्यूचुअली इंटरैक्ट करना चाहिए। Number 3, it depend on likeness. Okay, वो एक दूसरे से सिमिलैरिटीज uh, होनी चाहिए। एक जैसे दिखने वाले लोग एक साथ रहते हैं, जैसे कि कुछ जो जानवर हैं वो एक साथ रहते हैं, इंसान एक साथ रहते हैं, पक्षी एक साथ रहते हैं, इस तरीके से। Society rest on differences too. मान लो कि हम लोग एक दूसरे से विचारधाराएं हमारी बहुत अलग है, जैसे मैं आपको यहाँ पर बैठ के पढ़ा रही हूँ, आप बैठ करके पढ़ रहे हो, मैं आपके ऊपर डिपेंडेंट हूँ, आप मेरे ऊपर डिपेंडेंट हो, मेरे घर की बिजली कोई और बना रहा है, ठीक है, मेरे घर मान लो इलेक्ट्रिसिटी का काम कोई और कर रहा है, सब्जियां कोई और उगा रहा है, तो सबके डिफरेंट डिफरेंट काम है और सब लोग एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है, ठीक है। तो इस तरीके से Society चलती है। Number five is cooperation and division of labour. मैं सारा काम नहीं कर सकती अकेले, ओके, इसलिए डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, आईएएस ऑफिसर्स हैं, नेता वगैरह हैं, मंत्री हैं, प्रधानमंत्री हैं, सब कोई है, इसलिए सब कोई अपना अपना काम कर रहे हैं और इसी को डिवीजन ऑफ लेबर कहते हैं। जैसे कि आपके घर में आपकी मम्मी घर पे हैं, मतलब एकदम स्टीरियोटिपिकल Society में देखोगे तो मम्मी घर का काम कर रही है, पापा बाहर का काम कर रहे हैं, आप पढ़ाई का काम कर रहे हो, तो ये हो गया डिवीजन ऑफ लेबर, घर इस तरीके से चलता है। Society is dynamic, society change होती रहती है, Society कभी भी स्टैटिक नहीं होती है कि आप बोल दो कि अब तो ये Society रुक गई, अब ऐसी की ऐसी ही रहेगी, नहीं, फैशन बदलता है, मोबाइल फोन्स बदलते हैं, लोग बदलते हैं, जॉब्स बदलते हैं। एक ज़माना था कि शादियां कुछ अलग तरीके से हो रही थी, आज शादियां ऑनलाइन हो रही है। तो society is dynamic. Society have rules and regulations, her Society में रूल्स एंड रेगुलेशंस रहते हैं क्योंकि Society को अपने लोगों को कंट्रोल करना बहुत अच्छे तरीके से आता है। कुछ लोग आपस में प्लानिंग प्लॉटिंग करके मान लो देश को बिगाड़ने के बारे में सोच रहे हैं, कुछ बच्चे कुछ और काम कर रहे हैं, है ना। तो इस तरीके से अलग अलग चीज़ें होती रहती है। तो Society में रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं इन द फॉर्म ऑफ रीति रिवाज एंड ऑल, ओके। इसको सोशल कंट्रोल का पार्ट बोलते हैं जो कि हम आगे पढ़ेंगे। So this is the very first chapter of Society. इसको अच्छे से पढ़ो, अच्छे से समझो, नोट्स बनाओ and yeah this is all about it. Thank you so much and do like share and subscribe. ज़्यादा से ज़्यादा लोग को शेयर ज़रूर करिए ताकि वो भी C. N. Shankar Rao को पेज बाय पेज पढ़ सके। तो thank you so much and see you bye in the next video. Bye everybody.